नमस्कार दोस्तों तो नई आज ये खबर आई है, टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी है। बाकी सारी कंपनीज भी हैं, इन्फोसिस, कैपजेमिनी, TATA POWER भी उनमें से एक है, एल भी है, और सीईओ ने बड़ा बयान भी दिया है कि 5G नेटवर्क के रिगार्डिंग भी दिया है, बातें की हैं, और साथ में दूसरा भी बड़ा बयान दिया है। तो बड़ी बातें हुई हैं आज के दिन में। 20 फर्म्स ने प्राइवेट 5G नेटवर्क की लिस्ट के लिए अप्लाई किया है, स्पेक्ट्रम के लिए अप्लाई किया। 20 फर्म में से देखिए TATA POWER भी एक है, पर TATA POWER आरवीएनएल जैसी स्टोरी होने वाली है, ये याद रखिएगा। क्यों कह रहा हूं मैं, देखिए दोस्तों अभी 220 है, ये 205 तक भी जा सकता है, बट ये याद रखिए नेक्स्ट ईयर जब ये बढ़ना शुरू होगा फिर इसको रोकने वाला कोई नहीं है, 600 तक भी रोकने वाला कोई नहीं है। ये याद रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है। आप स्टडी करेंगे तो आपको समझ में आएगा, मेरे कहने पर नहीं, जब स्टडी करेंगे प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखेगा, हर चीज दिखेगी, तभी इन्वेस्ट कीजिएगा दोस्तों, तभी मैं कह रहा हूँ। देखिए न्यू दिल्ली आज ये खबर निकल के आई है कि इन्फोसिस, जीएमआर और ये सारी कंपनी 5G स्पेक्ट्रम के लिए, प्राइवेट कम्युनिकेशन नेटवर्क के लिए अप्लाई कर चुकी हैं, और इन्होंने कहा है कि डायरेक्ट लोकेशन इन्हें किया जाए, ये किसी और कंपनी का यूज़ नहीं करना चाहती। और साथ ही साथ प्रवीर सिन्हा जी एक्चुअली में ओडिशा में थे, ओडिशा में उन्होंने बातें की हैं बड़ी बड़ी कि ऑफर कर रहे हैं क्लीन और ग्रीन एनर्जी, और ओडिशा में वो ईवी चार्जिंग स्टेशन के रिगार्डिंग भी आज उन्होंने बात की, और साथ में ये भी बताया कि कंपनी ने क्या-क्या सुधार किया एक्चुअली में वहाँ पे अपना लॉस घटाने के लिए। तो उन्होंने कहा कि ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाएंगे और बूस्ट करेंगे किसको, रिन्यूएबल एनर्जी को। रूफटॉप सोलर वैसे ही वो स्टार्ट कर चुके हैं वहाँ पे, और साथ ही साथ रूफटॉप सोलर की वजह से एक्चुअली में भी क्या हो रहा है, अब उनके घाटा कम हो रहा है, A T N C losses कम हो रहे हैं, और साथ में उन्होंने एक और नई स्कीम शुरू की एक्चुअली में, जिसमें उन्होंने 20 लाख मीटर्स चेंज कर दिए हैं। एक्चुअली में टोटल जो कंज्यूमर है वहाँ पे वो 9.5 मिलियन है, मतलब 95 लाख कंज्यूमर है टोटल का टोटल, और इसमें से 20 लाख जो कंज्यूमर है उनका एक्चुअली में डिस्कॉम का इन्होंने जो मीटर्स होते हैं, मीटर्स पहले गड़बड़ वाले मीटर थे वो हटाए हैं। देखिए 20 लाख अगर मीटर हटाए हैं तो उनसे प्रॉफिटेबिलिटी होगी, याद रखिएगा। तो अच्छी खबरें आ रही हैं। लॉन्ग टर्म के लिए करीबन करीबन 500-600 का टारगेट आपको दिला देगा एक साल के अंदर ईजिली। बट हाँ, आपको वेट करना पड़ेगा, स्टडी कीजिएगा, आपको समझ में आएगा कितने लॉसेस कम कर रही है, कितनी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा रही है, कितने प्रोजेक्ट पूरे कर रहे हैं, तब आपको समझ में आएगा कितना अच्छा स्टॉक है दोस्तों।